Hello everyone, I am sure मेरी आप लोग आवाज़ क्लियर सुन पा रहे होंगे। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोगों ने भी indian evidence act शुरू किया हुआ है और उसके कुछ पार्ट्स हम लोगों ने इंट्रोडक्शन वाले पार्ट शुरू कर लिए हैं और कुछ पार्ट्स हम लोगों ने डिस्कस भी किया है। फिर भी चलिए मैं आप लोगों को साथ में एक साथ एक इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, जिनका थर्टी सेकेंड का पेपर ठीक ठाक नहीं गया है, उनको अभी से तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली आपको आइडिया लग गया होगा किस तरह का क्वेश्चन पूछा जा रहा है पीटी में और किस तरह का क्वेश्चन पूछा जा रहा है मेंस में। तो अगर तैयारी अभी से करते रहेंगे तो I think कि आपका एक प्रॉपर टाइमिंग के अंदर आपका कम कवर हो जाएगा। और ऐसे भी हम लोग जो एविडेंस अभी जो डिस्कस करेंगे, शुरू जो किया है हम लोगों ने, उसमें से हम लोगों का जो टारगेट है वो दो महीने का टारगेट है कि कम से कम डेढ़ से दो महीने में हमारा evidence act जो है पूरा पर तरीके से ख़त्म हो जाए, जो भी आपके जुडिशरी के यानी कि बिहार जुडिशरी के अंदर जो कुछ भी पूछा जाता है उसको कंसीडर करते हुए। चलिए फिलहाल हम लोग एक टॉपिक आज डिस्कस करेंगे, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक नहीं कहा जाता है, लेकिन indian evidence act के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा ये कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, बहुत बार लोगों को समझ से बाहर हो जाती है चीज़ें। आज हम लोग उस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए मैं जल्दी से सीधे अपने मुद्दे पे आता हूँ और बात करता हूँ अपने टॉपिक की। <clears throat> देखिए देखिए indian evidence act में एक जो आपका इंटरप्रिटेशन का जो पार्ट है उसमें एक टॉपिक डिस्कस किया जाता है, अक्सर एक कोर्ट टर्म होता है। तो मैं आपको पहले यहाँ पर शेयर कर दूं कि जो कोर्ट टर्म है उस कोर्ट टर्म को डिस्कस करने के लिए कम से कम आपको ट्वेल्व पॉइंट्स चाहिए, जो कि आपको बहुत कायदे से चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि वास्तव में कोर्ट क्या होता है। देखिए, जैसे कोर्ट शब्द कहने से तो बहुत ईजी लगता है, लगता है क्या है, कुछ तो है ही नहीं। कोर्ट का मतलब सिविल कोर्ट होता है, कोर्ट का मतलब हाई कोर्ट होता है, कोर्ट का मतलब <clears throat> district court होता है। तो एक बड़ा सा सिंपल सा फंडा लगता है कि नहीं नहीं कोर्ट में तो कुछ है ही नहीं रखा हुआ, कुछ है ही नहीं, कुछ भी बात इसमें नहीं रखी हुई है, बहुत ईजी है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर आपको कुछ टेक्निकलिटीज बता दूं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी होते हैं कंसीडर करना, तो मैं आपको यहाँ पर साथ के साथ शेयर कर देता हूँ। देखिए, कोर्ट शब्द जो है उसका डेफिनेशन जो मिलता है वो मिलता है indian evidence act के सेक्शन थ्री के इंटरप्रिटेशन क्लॉज में। कोर्ट का जो डेफिनेशन दिया गया है उसमें बहुत क्लियरली यहाँ पर मेंशन किया गया है डेफिनेशन के पार्ट पर कि कोर्ट में क्या क्या चीज़ें आती है। तो कोर्ट इंक्लूड्स ऑल जजेस। मैं पढ़ने नहीं जा रहा हूँ, आपको सीधा मैं मुद्दे की बात बता रहा हूँ। आप ध्यान से सिर्फ सुनना, समझ में आ जाए फिर रिकॉर्ड अपनी भाषा में लिख लेना, अपनी लैंग्वेज में लिख लेना, फिर उसको आप एक बार जा करके बिहार एक्ट से आप बिहार एक्ट की लैंग्वेज में भी लिख सकते हो। देखिए कोर्ट वास्तव में क्या है, बहुत ही सिंपल बात कर रहा हूँ मैं। कोर्ट इंक्लूड्स ऑल जजेज एंड मैजिस्ट्रेट्स, ऐसा लिखा गया है।
तो कोर्ट मतलब होता है, कोर्ट का मतलब होता है कोई भी व्यक्ति, कोई भी पर्सन। अब पर्सन का मतलब कोई जीवित व्यक्ति होगा ऑफ कोर्स। कोर्ट का मतलब है जज, कोर्ट का मतलब है मजिस्ट्रेट, कोर्ट का मतलब होता है वो सारे पर्सन, हर एक वो व्यक्ति, यानी कौन कौन से जज हो गए, मजिस्ट्रेट हो गए, और वो सारे व्यक्ति यहाँ पर इंक्लूड हो जाते हैं कोर्ट में जिनको की अथॉरिटी होती है एविडेंस लेने की। Those who are legally authorised to take evidence, तो जो लीगली ऑथराइज्ड हैं एविडेंस लेने के लिए, कलेक्ट करने के लिए, आ, लेने के लिए बेसिकली कलेक्ट नहीं करने के लिए, लेने के लिए, उनको हम यहाँ पर सीधे अपनी भाषा में कोर्ट कह सकते हैं। तो कोर्ट का मतलब क्या हो गया? कोर्ट का मतलब हो गया जो वास्तव में सिर्फ और सिर्फ एविडेंस ले सकते हैं, टू टेक एविडेंस। नाउ <clears throat> अब एक और चीज यहाँ पर साथ में साथ आपको शेयर कर देता हूँ। देखिए, definition is framed only for the purpose of Indian Evidence Act. लेकिन एक बात मैं और आपको साथ के साथ कह दे रहा हूँ कि indian evidence act में कोर्ट शब्द की परिभाषा दी गई है, ओके, लेकिन जो कोर्ट शब्द है इसका डेफिनेशन सीआरपीसी में आपको नहीं मिलेगा। There is no definition of court as such in CrPC. CrPC में ऐसा कोई डेफिनेशन आपको मिलने वाला नहीं है। चलिए मैं कुछ चीजें आपको यहाँ पर शेयर करता हूँ। देखिए, जैसे हम लोगों ने कहा कोर्ट, ये कहाँ मिल रहा है? Under section three evidence act, okay. और कोर्ट का मतलब बड़ा सिंपल बताया है, इसमें आते हैं कौन कौन से लोग? इसमें आते हैं तीन लोग। एक हो गया यहाँ पर जजेस, दूसरे हो गए यहाँ पर मजिस्ट्रेट्स, और तीसरे जो हो गए वो होते हैं, बड़े क्लियर मैं यहाँ पर बता दूं, ऑल पर्सन्स। तो हर एक वो पर्सन, जजेस, मजिस्ट्रेट और पर्सन्स, तीनों के तीनों, अगर ये तीनों लीगली ऑथोराइज्ड हैं, ऑथोराइज्ड हैं किस लिए? To take evidence, to take evidence. तो अगर ये एविडेंस लेने के लिए ऑथोराइज हैं तो हम इन्हीं को क्या बोल सकते हैं? कोर्ट। तो कोर्ट का मतलब मोटे तौर पे क्या हो गया? Court is equal to persons legally authorise to take evidence. Simple है, एकदम आसान है, ओके। <clears throat> याद रखिएगा, यानी कि भले ही कोई मजिस्ट्रेट है, अगर वो मजिस्ट्रेट लीगली ऑथोराइज नहीं है एविडेंस लेने के लिए तो वो कोर्ट नहीं है। अगर कोई जज है, अगर मान लीजिए वो लीगली ऑथोराइज नहीं है to take evidence, then he is not a court as per the definition of the Indian Evidence Act of section section number three.
नाउ <clears throat> अब मैं आपको सिर्फ इसमें से 12 पॉइंट्स बताने वाला हूँ। उन 12 पॉइंट्स को अगर आपने कंसीडर कर लिया आपको कोर्ट अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो फर्स्ट पॉइंट था डेफिनेशन पार्ट जो हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया। यहाँ देखिए second point, mainly court is equal to person plus ability to take evidence. तीसरी बात, definition is framed only for the purpose of Indian Evidence Act and should not be extended beyond its legitimate scope. तो बड़ा क्लियर यहाँ पर कहा गया है कि जो डेफिनेशन दिया गया है indian evidence act के अंदर आपको कोर्ट शब्द का, तो ये सिर्फ और सिर्फ एविडेंस के पर्पस तक ही रहेगा, एविडेंस के मामले तक ही लगेगा कोर्ट का मतलब, बाकी चीजों पर इसको हम एक्सटेंड करके नहीं ले जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट है 2008 का, point number 4, state of MP versus Anshuman Shukla. अब इस केस में देखिए तीन बातें मोटे तौर पर कही गई है। देखिए मैं बहुत सिंपल भाषा में आपके लिख लिया है। Definition of court under Indian Evidence Act is not exhaustive and definition is for the purpose of the said act alone. तो state of MP versus Anshuman Shukla 2008 के केस में सुप्रीम कोर्ट ने बहुत क्रिस्टल क्लियर कहा कि देखो भैया, जो डेफिनेशन कोर्ट का आप indian evidence act में देखते हो वो अपने आप में एग्जॉस्टिव नहीं है, कंप्लीट नहीं है, और जो डेफिनेशन यहां पर दिया जा रहा है वो सिर्फ और सिर्फ एक्ट तक ही सीमित रखना है, उसको सीआरपीसी में उठा के अप्लाई नहीं कर देना है। तीसरी और आखिरी बात जो सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर कही, ऑल अथॉरिटीज, वो सारे अथॉरिटीज कोर्ट माने जाएंगे यदि वो लीगली ऑथोराइज होंगे एविडेंस लेने के लिए, तो, तो उनको हम कोर्ट मान सकते हैं। चलिए next point, next point number 5। Now see point number 5 में क्या है, इसमें टर्म इस्तेमाल हुआ है जजेज एंड मजिस्ट्रेट। यहाँ पर क्लियर कहा है ना, जजेस एंड मैजिस्ट्रेट, जजेस एंड मैजिस्ट्रेट। तो चलिए जजेस की बात कर लेते हैं। जजेस का जो, जजेस में जज जो शब्द है उसका डेफिनेशन आपको कहाँ मिलता है, अंडर सेक्शन 28 सीआरपी सीपीसी में मिलेगा। इसके अलावा सेक्शन 19 आईपीसी में मिलेगा। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट जज एक टर्म है जिसका डेफिनेशन आपको 317 सेक्शन 3 का क्लॉज 17, ये जनरल क्लॉजेज एक्ट 1897 की मैं बात कर रहा हूं। इसके अलावा मजिस्ट्रेट जो शब्द है उसका डेफिनेशन मिलता है 332 जनरल क्लॉजेज एक्ट 1897, और मजिस्ट्रेट के बारे में डिस्कशन किया गया सेक्शन 3 सीआरपीसी के। ओके, तो यहां तक की भी बात भी आपको पॉइंट नंबर 5 समझ में क्लियर आ गई होगी, 5 and 6। Now commissioner appointed under order 26 rule 17 sub rule 1, फिर से रिपीट कर रहा हूं, कमिश्नर का जो अपॉइंटमेंट होता है ऑर्डर 26 रूल 17 सब रूल 1 सीपीसी में, तो वो जो कमिश्नर होंगे, क्या वो कमिश्नर जिनको अपॉइंट किया गया है 26 सब, सब रूल 17 सब रूल 1 में, क्या वो कोर्ट हैं? कमिश्नर जो हैं अपॉइंट किए गए हैं, क्या वो कोर्ट हैं?
तो यहाँ पर देखिए बड़ा क्लियर कहता है यस कोर्ट है, तो अगर वो कोर्ट है तो ऑब्वियसली indian evidence act ही अप्लाई होगा। नेक्स्ट, अपीलेट कोर्ट को कोर्ट कहने के लिए राइट टू रिसीव एविडेंस होना जरूरी नहीं है। अब देखिए बड़ी बेसिक सी चीज यहाँ पर मैं शेयर कर रहा हूँ, बहुत लोगों को हो सकता है ऊपर से चला जाए, लेकिन मैं आपको बहुत आसानी से बहुत आराम से बता रहा हूँ। अपीलेट कोर्ट को कोर्ट कहने के लिए, अपीलेट कोर्ट वास्तव में अपने आप में कोर्ट है, सबको पता है, लेकिन वहां पर अपीलेट कोर्ट में एक चीज होती है कि भैया उनको ट्रायल नहीं चलाना होता, वो ट्रायल नहीं चलाते हैं। There is one provision that is four seventy four, four seventy four CrPC, high court काम कर सकता है, हाई कोर्ट एक्ट कर सकता है एज ए अपीलेट कोर्ट में, लेकिन वो उसमें ट्रायल चल सकता है फोर सेवेंटी फोर में। यहाँ कह रहा है कि अपीलेट कोर्ट को कोर्ट कहने के लिए, यानी कोर्ट शब्द के अंदर रखने के लिए राइट टू रिसीव एविडेंस का होना जरूरी नहीं है। It receives evidence by virtue of an express enactments. तो मतलब बड़ा क्लियर है भैया अपीलेट कोर्ट जो है वो अपने आप में कोर्ट हो सकता है, लेकिन कब? जब उनके पास राइट टू रिसीव एविडेंस का मामला होता है तब, अगर नहीं है तो नहीं। तो यहाँ पर क्लियर कर दिया कि दो चीजों को, कि जैसे कि मान लीजिए कि प्रोविजन दिया हुआ है ऑर्डर 41 रूल 27 सीपीसी, उसी तरीके से सेक्शन 391 ऑफ द सीआरपीसी, यहाँ पर भी ये चीज क्लियर कर दी गई। <clears throat> देखिए नेक्स्ट पॉइंट, डोमेस्टिक ट्रिब्यूनल्स जो कि क्वाजी जुडिशियल फंक्शंस अपना एक्सरसाइज करते हैं, क्वाजी डोमेस्टिक ट्रिब्यूनल्स को कभी भी हम कोर्ट नहीं बोल सकते हैं। उसी तरीके से magistrate holding inquiry under section 164 CrPC is not equivalent to court. So magistrate holding, magistrate holding inquiry, magistrate holding inquiry. Next, commission appointed under the public, uh, sorry, commission appointed under the Public Inquiries Act, Public Servant Inquiries Act is not equivalent to court. And the last point is DRT, Debt Recovery Tribunal, DRT is not equivalent to courts. ये बात भी सुप्रीम कोर्ट ने 2009 के केस में कही थी, Nahar Industrial Enterprise Limited versus Hong Kong Shanghai Banking Corporation 2009। तो यहाँ पर आपको मोटे तौर पर समझने के लिए कुछ नहीं, बहुत ही सिंपल है कि हमारे को कोर्ट किसको कहना है। तो कोर्ट का मतलब आपको मैंने बहुत क्लियर कहा दिया कि कोर्ट का मतलब यहाँ पर कुछ नहीं होता है। कोर्ट का मतलब जो सेक्शन 3 में बताया गया है कि भैया एविडेंस ले सकते हैं, legally authorise to take evidence. Okay, बाकी तो जो मैंने डायग्राम बताया था वही डायग्राम है यहाँ पर है कि मजिस्ट्रेट होगा एक तरफ में, क्या हो जाएंगे, जज हो जाएंगे। ओके, चलिए, तो मैं ज़्यादा इसको बड़ा नहीं करता हूँ। हाँ, मैं एक चीज़ यहाँ पर ज़रूर आपको याद दिलाता हूँ कि अगर आपको चाहिए कि इसका कंप्लीट एक पूरा का पूरा वर्जन चाहिए या यूँ कह सकते हैं कि डिटेल में डिस्कस किया हुआ चाहिए, तो आप वहाँ पर ऐप के ऊपर आ सकते हैं। और ऐप के बारे में अगर थोड़ा डाउट है, कुछ किसी तरह का शिकायत प्रॉब्लम है, तो आप डायरेक्ट व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए, आपको वहाँ से प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और वहाँ से आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल आज के लिए अभी के लिए यहीं पर thank you very much for giving your precious time. Thank you all. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अगर चीज़ें समझ में आए तो फिर लाइक करना और सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you all once again.